आप लोगों में से कुछ लोगों के प्यारे प्यारे कमेंट थे कि सर scalping क्या होती है, ये कैसे यूज की जाती है, forex market में तो की जाती है, क्या इसको हम इंडियन मार्केट में भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं? तो आंसर तो बड़ा सिंपल सा है, जी हाँ, बट करना किसको चाहिए और किसको नहीं करना चाहिए, ये चीज जिसको समझ में आ गई वही scalping strategy के थ्रू पैसा बना सकता है। तो आज हम बात करेंगे बेसिक से लेकर एडवांस तक कि भाई scalping होती क्या है, करते कौन लोग हैं और आपको करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। देखो दोस्तों, आपको एक चीज एक्सप्लेन करता हूं। आप एक अलग इंडिविजुअल पर्सनैलिटी हो, दूसरा इंसान एक अलग इंडिविजुअल पर्सनैलिटी है। एक ही क्वेश्चन को हो सकता है आप दूसरे तरीके से देख रहे हो, दूसरा इंसान उसको दूसरे तरीके से सॉल्व करने की कोशिश कर रहा है। क्लियर? इसी तरीके से अगर आप कोई भी स्ट्रेटजी यूज करोगे तो वो कैसे काम करेगी। सबसे पहली बात आती है, अगर हम scalping की बात करें तो नाम से पता लग रहा है यहाँ पे होता क्या है। यहाँ पे ना बहुत ही छोटे टाइम फ्रेम पर, लाइक कुछ लोग तो क्या करते हैं 1 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट, इतने छोटे टाइम फ्रेम के ऊपर scalping, लाइक बार बार क्या करेंगे, या तो बाय करेंगे, टारगेट अचीव हो जाएगा, यहाँ पे सेल कर देंगे, पहला पॉइंट। दूसरा, डाउन ट्रेंड होगा तो पहले क्या करेंगे, पहले सेल कर लेंगे, थोड़ा नीचे आ जाएगा तो यहाँ पे बाय कर लेंगे। ये होती है scalping. बट मुद्दा ये है इसको करते कैसे हैं, ध्यान से समझना। सबसे पहली बात है, हमें यहाँ पे एक चीज फोकस करनी है सबसे पहले तो कि भाई हमारा ट्रेंड क्या है। अगर आपने ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन कर लिया देन आपका 60% वर्क कंप्लीट हो गया कि भाई करना क्या है। दूसरी चीज आ जाती है आपको मल्टी टाइम फ्रेम, ठीक है, मल्टी टाइम फ्रेम यूज करना है। अब आप कहेंगे ये क्यों? देखो एक चीज ध्यान रखना, मल्टी टाइम फ्रेम का रीजन क्या होता है। जब हम scalping करते हैं सबसे पहले हमने क्या किया, हमने वन डे के टाइम फ्रेम पर देखा कि हमारा ट्रेंड क्या है। फिर हम क्या करेंगे, उसे छोटे टाइम फ्रेम पर 4 आवर के टाइम फ्रेम पर देखेंगे, देन उसके बाद में हम 2 आवर पर देखेंगे, देन हम 1 आवर पर देखेंगे। फाइनली जब हमें कंफर्मेशन 3 में मिल जाती है कम से कम, देन हम जो अपना छोटा टाइम फ्रेम है लाइक वो 1 मिनट या 2 मिनट या 3 मिनट जो भी आप करना चाहते हो, उसके ऊपर केवल हमें उस पर्टिकुलर ट्रेंड के हिसाब से ट्रेड लेनी है। कैसे? अगर मान लो मैंने देखा कि किसी चीज़ का ट्रेंड बाय ट्रेंड है, तो हमें एक चीज़ ध्यान रखनी चाहिए कि हमें उस पर्टिकुलर सेगमेंट में, उस पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट के ऊपर केवल और केवल बाय साइड पर ट्रेड लेनी है। वहां पर हमें बाय साइड पर एंट्री करने के साथ साथ सेल साइड पर चुपचाप वहां से निकल जाना है। ये सिंपल सा रूल हुआ अगर हम scalping करना चाह रहे हैं विद लाइक forex market. और अगर मैं इंडियन मार्केट की बात करता हूं तो इंडियन मार्केट में scalping करने की कोई खास जरूरत आपको पड़ेगी नहीं। रीजन पता है क्यों है? forex market की बात करें तो 24 घंटे एंड पांचों दिन चलता है, बहुत ही हाई चांसेस मिल जाते हैं। मतलब दिन में हो सकता है 20 प्लस ट्रेड्स भी आपको वहां पे इजीली मिल जाए। क्लियर? बट अगर मैं इंडियन मार्केट की बात करूं जो चलता ही सुबह 9 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक है, उस जगह पर अगर आप scalping करने की कोशिश करोगे देन वहां पर आपको जो लाइक कह सकते हो चांसेस होंगे वो एक या दो चांस मिलेंगे और उसके लिए आपको पूरा दिन बैठना पड़ सकता है। और एक बात और ध्यान रखना, जो scalping की जाती है वो scalping मैनुअल ट्रेडिंग के थ्रू पॉसिबल ही नहीं हो पाती। क्यों पॉसिबल नहीं हो पाती? इतने छोटे टाइम फ्रेम पर कोई भी इंसान एक पर्टिकुलर जगह पर ज़्यादा लंबे समय के लिए बैठकर ट्रेड नहीं कर सकता। इस बात को क्लियर कर लो। अब करना क्या होता है, अगर मैं forex की बात कर रहा हूँ तो हम क्या कर सकते हैं, हमने मान लो एम टी फोर या एम टी फाइव सॉफ्टवेयर लिया, उसके ऊपर काम करना चाहते हैं। हमने यहाँ पे वर्चुअल प्राइवेट सिस्टम लिया जो कि पाँच सौ छः सौ रुपये महीना आ जाता है। हमने वहाँ पे अपना ई ए बनवाया, ई ए मतलब एक्सपर्ट एडवाइस बनवाया कि भाई मैं scalping strategy यूज़ करना चाहता हूँ। मैंने सबसे पहले ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन किया, मैंने मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस किया, उसके बाद में मैंने अपने स्मॉल टाइम फ्रेम के ऊपर एंट्री करने के लिए एक ई ए क्रिएट किया। क्लियर? बट ध्यान रखने की बात है, जो एंट्री होगी वो केवल ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करने के बाद होगी। मींस बाय ट्रेड है तो केवल बाय साइड पर ट्रेड लगेगी और सेल साइड पर एग्जिट हो जाएगा। अब इस जगह पर इस इंसान ने अपना क्या किया, दिमाग यूज किया। अब अगर इसको मैं मैनुअल करने की कोशिश करूंगा देन ये पूरा इम्पॉसिबल है कि मैं पूरे टाइम 24 घंटे पांचों दिन एक जगह पर बैठकर ये चीज कर भी पाऊं। तो हमें ध्यान रखना है कि forex में तो हमने ये चीज कर ली। अब इंडियन मार्केट की मैं बात करूं तो इंडियन मार्केट में मैंने बताया 9 से लेकर शाम के 5 बजे तक के काम होता है। इस पे अगर हम करना भी चाहें तो करना कैसे होगा, ध्यान रखने की बात है। अगर हम यहाँ पे 1 मिनट या 2 मिनट के टाइम फ्रेम पर काम करते हैं देन हमें यहाँ पे पहली बात तो यह है ज़्यादा अपॉर्चुनिटी नहीं मिलने वाली। प्लस हमें यहाँ पे करना क्या पड़ेगा, हमें सबसे पहले एक Trading व्यू की ज़रूरत पड़ेगी। Trading व्यू की किस लिए, Trading व्यू की बात करें तो यहाँ पर हमें एक सिस्टम क्रिएट करना पड़ेगा कि जैसे ही बाय का सिग्नल आए तो हमें बाय अचीवमेंट मिले और सेल साइड पे हमारी ट्रेड बंद हो जाए। तो पहली चीज हमें Trading व्यू की जरूरत पड़ी। दूसरी चीज हमें एक ट्रेडिंग बोट की जरूरत पड़ेगी जो कि हमारे सिग्नल्स को हमारे डीमेट अकाउंट में ट्रांसफर करेगा। क्यों? क्योंकि विदाउट ऑटोमेशन ये चीज पॉसिबल ही नहीं हो पाएगी कि आप 1 मिनट या 2 मिनट के टाइम फ्रेम पर ट्रेड कर भी पाओ। क्लियर? अब तीसरी चीज की बात करें, अगर ट्रेड हो भी गई तो ध्यान देने वाली बात है जो आपके टारगेट्स होंगे वो आपको बहुत ही छोटे-छोटे रखने पड़ते हैं। रीजन बड़ा सिंपल सा है कि टारगेट छोटे होंगे, क्वांटिटी हाई होगी, देन डेफिनेटली आपको वहां पे प्रॉफिट्स होने के चांसेस बढ़ जाता है, क्योंकि हमने वहां पे ओवरऑल ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन किया, मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस किया, देन उसके बाद में हमने यहाँ पे एंट्री एग्जिट करने की कोशिश की है। और दोनों तरफ से काम कभी भी नहीं किया जाता है scalping के अंदर। बहुत सारे क्या होता है, जो ये होता है ना, लाइक forex market में इजीली आपको मिल जाता है। ये डबल साइड वर्क करता है, बोला जाता है कि दोनों तरफ से पैसा बनेगा, बाय साइड पे भी और सेल साइड पर भी। एक्चुअल में ये फर्जीवाड़ा होता है, ध्यान रखना। डबल साइड पर काम कर कर कभी भी एक प्रोफेशनल ट्रेडर को फायदा नहीं हो सकता। वो जानता है कि ट्रेड जो होती है या तो सिंगल साइड ऊपर की तरफ जाती है या नीचे की तरफ जाती है, साइडवेज होती है, तो वो क्या गेम प्ले करता है आपको पता ही है। वहाँ पे हम लोग ऑप्शन सेलिंग पे गेम प्ले करने की कोशिश करते हैं। और एक चीज़ और बताता हूँ, मार्केट ना सिक्सटी परसेंट टाइम यहाँ पर होती है sideways, sixty percent time market sideways, twenty percent time up trend and twenty percent time market down trend. So common सी बात है, असली पैसा कौन कमाएगा? असली पैसा ऑप्शन सेलर कमाएगा। इस बात को ध्यान रखना। अब ये इतनी बातें सुनने के बाद में आपको एक चीज़ तो क्लियर हो गई होगी कि scalping शायद आपके लिए नहीं बनी है। मैं खुद scalping क्यों नहीं करता हूँ? रीज़न बड़ा सिंपल सा है। scalping करने का मतलब हो गया कि भाई बहुत ही ज़्यादा ट्रेड्स लगना। पहली बात तो ये आ जाती है। forex की बात करें तब भी, और इंडिया की बात करें तो यहाँ पे तो ट्रेड बनने के चांसेस बहुत कम होते हैं, बट कोई फ़ायदा यहाँ पे काउंट होगा नहीं। ध्यान रखना, हमें फोकस करना चाहिए कि भाई प्रॉफिट बनता कहाँ पर है। मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ, जितना ज़्यादा मतलब हम नीचे से ऊपर की तरफ जाएंगे ना, उतना कम समय आपको देना पड़ेगा मार्केट को, पहली बात। दूसरी चीज, सबसे ज्यादा प्रॉफिट इस जगह पे होगा और सबसे कम प्रॉफिट यहाँ पर होगा। यहाँ पे आपको मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी, यहाँ पे मेहनत आपको कम करनी पड़ेगी। आप कहोगे क्या बताने वाले हो? देखो दोस्तों, सबसे पहली बात करें तो यहाँ पे आ जाता है scalping, ठीक। उसके बाद बोल सकते हो कि हम यहाँ पे इंट्राडे, उसके बाद बोल सकते हो कि यहाँ पर like swing trade, swing trade भी कितने दिन की, दो से सात या दस दिन की ट्रेड जो है डिसेंट अमाउंट। उसके बाद बात आ जाती है पोजिशनल, ठीक है, पोजिशनल ट्रेड्स। तो कॉमन सी बात है, आप सबसे नीचे की तरफ अगर काम करोगे तो यहाँ पर आपकी इन्वॉल्वमेंट ज्यादा होगी, पहली पॉइंट। दूसरी बात, अगर आप इससे ऊपर की तरफ चलते जाओगे तो ध्यान रखना यहाँ पर आपको बिल्कुल भी इन्वॉल्वमेंट यहाँ पे रखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली। और इससे भी ऊपर एक और आता है ऑप्शंस, ठीक है, ऑप्शन सेलिंग की बात की जाए, यहाँ पर क्या है, यहाँ पे आपको अपनी इन्वॉल्वमेंट दिखानी भी नहीं है। यहाँ पे तो आपने ट्रेड ली और आप चुपचाप बैठकर देख रहे हो कि क्या गेम चल रहा है, ठीक। अब आप खुद डिसाइड करो कि आपको scalping करना है जिसमें आपकी इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा होगी, इंट्राडे करना है जिसमें होगी बट थोड़ी कम होगी, स्विंग करना है जिसमें थोड़ा ईजी और हो जाएगा, पोजिशनल करना है जिसमें और भी ईजी हो जाएगा। और हाँ, एक बात और ध्यान रखना, ये जितना ऊपर की तरफ जाते जाओगे ना आप, उतने आपके विनिंग रेशियो बढ़ता जाएगा कि आप कितना जीत जाओगे। ये चीज़ ध्यान रखो। ये, ये एक्चुअल चार्ट है जिसको मैं बोल सकता हूँ कि एक इंसान को स्टार्टिंग करनी चाहिए। स्टार्टिंग इंसान कहाँ से करना चाहता है? scalping करके, बट एक्चुअल में इट्स नॉट करेक्ट. आपको फोकस करना चाहिए, चाहे आप दो लॉट से ट्राई करो, आपको फोकस करना चाहिए यहाँ पर, ठीक है, ऑप्शन सेलिंग पर आपको फोकस करना चाहिए पोजिशनल ट्रेड्स के ऊपर, बिकॉज यहाँ पे ना आपको कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा जब आपको पता लगेगा मैंने दस ट्रेड ली हैं और दस में से मेरी एट ट्रेड जो हैं प्रॉफिटेबल काउंट हुई।
आपको पता लगेगा कि रियलिटी क्या है। जितना ज़्यादा आप नीचे की तरफ आओगे ना, यहाँ पे ना आपको मज़ा ज़्यादा आएगा, बट सज़ा ज़्यादा मिलेगी। इस बात को ध्यान रखना। ये चीज़ जो भी इंसान कर रहा है ना नीचे वाली, ये इंट्राडे या ये, इनके अंदर मज़ा तो बहुत आता है, डेली डेली कुछ ना कुछ करने के लिए मिलता है, एक्साइटमेंट होता है, बट गांधी जी असली आते हैं इस पर्टिकुलर पोर्शन में। ये बात आप आई थिंक समझ गए होंगे, मैंने इतनी बार बताई भी है। तो आई विश कि scalping आपको क्यों करनी है, क्यों नहीं करनी है, पूरी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर। एंड किसी को भी किसी तरीके का क्वेश्चन है तो नीचे मैंने एक फॉर्म फिल करने के लिए दिया है, जिसमें कि आप हमारे डिस्कॉर्ड सर्वर को भी ज्वाइन कर सकते हो। प्लस मेरा एक नंबर है nine eight three seven four eight two eight nine zero, okay. And second number है eight zero seven seven five two one zero four three. आप इनमें से किसी भी मैसेज पे, लाइक नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। करने के बाद में आपको जो भी क्वेश्चन होगा, आपके क्वेश्चन का आंसर मैं या मेरी टीम आपको प्रॉपर वे में प्रोवाइड करेंगे एंड आपकी जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर। प्लीज़ वीडियो अगर पसंद आई हो तो नीचे डिसलाइक या लाइक जो भी करना चाहते हो आप कर देना, एक अच्छा सा नीचे कमेंट कर देना, जैसा भी आपको सही लगे, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर।